पूरी दुनिया ग्लोबल वार्मिंग के लिए चिंता करती है। हमें गालिया देती रहती है। बर्बाद करने वाले लोग हमारा जबाब मांग रही जी। अगर प्रकृती की सबसे ज़्यादा सेवा किसी ने की है, तो भारत की समाज ने की है। हम वो लोग हैं जो नदी को मी मा कहते हैं, पौधे को परमात्मा कहते हैं, छोड में रन छोड ये हम कहते हैं। और हमें इस दुनिया समझा रहे हैं कि ये करो भो न करो। भारत ने अपनी भूमी का सफ़्ष्ट करनी चाहिए, दुनिया के सामने है। आज विश्वजी संकट से गुजर रहा है, उस समझा का समाधान हमारे सांसकूर्तिक मुल्यों में है, हमारे जीवन के आदर्स्वों में जुड़ा हुआ है, ये विश्वास के साथ जाना चाहिए, और ये मेरी भारतिय समाध से सरवाधी का पेक्षा है। हमारे यहां महलाएं जितना वरत करती हैं हिंदुस्तान में, सारे वरत देख लिजिए, प्रकूर्ति की पूजा होती है वो। प्रकूर्ति का सम्मान करना ये हमारे यहां समसकार में होता है। हमारे यहां बच्चा बालक बिस्तर से नीचे उतरता है, उसके माँ उसको सिखाती है। कि पहले पुरुथवी माता की शमा मांगो अपना पैर रखने से बहले कि मैं मात तुझे दुखी कर रहा हूं मैं अपना पैर रख रहा हूं पहले पुरुथवी माता को प्रणाम करो फिर पैर रखो ये हमारे संस्कृति और संस्कार में पढ़ा हुआ है जिस समाज ने इसको संजोया हुआ है आज विश्व को हिशाब देना पूट रहा है सूरिय के साथ गोडों के रत की कल्पना सूरिय को शक्ति रूप में मानना हमारी हम माना गया जग्दिश चेंदर बोजने वे बनस्पति में जीव होता है ये कहां उसके बाद ही वे निश्व को शक्ति में जीव आयाजा नहीं है हम हजारों साल से पौद्धे में परमात्मा है ये देखने वाले लोग रहे है कहने का तात्वर है कि इस विशे में हमारी अपनी मास्टर ही हमारा सामर्थ है हम दुनिया के जवाब देने लोग नहीं है दुनिया का जवाब हमने मागना चाहिए कि आप हैं जिन्होंने परकुर्दी को तबहा किया है हम वो लोग हैं जो मिल्किंग आप नेचर में मानते हैं एक्ष्प्रॉइटेशन आप नेचर उसे हम क्राइम मानते हैं और इसलिए दुनिया जिस संकटों से गुजर रही है उसके सामने हमारा तात्विक ताकत है खड़े रहने की लेकिन जो समस्या है उसका समाधान भी ढूनना पड़ेगा